अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है shakil khan और फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अबाउट sublime plugins कि किस तरह से हम Sublimes के अंदर plugins को इंस्टॉल कर सकते हैं और किस तरह से हम अपने coding स्पीड को हम बढ़ा सकते हैं। फ्रेंड्स, Sublime एक बहुत ही पॉपुलर text editor है for web development and for web designing. और इसकी जो सबसे अच्छी खूबी है वो ये है कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा plugins हैं और उस plugins को यूज़ करते हुए आप अपने coding स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं। ओके, मेरा तो बिल्कुल फेवरेट है क्योंकि मैं Sublimes के plugins को यूज़ करता हूँ तो ये मुझे बहुत ही हेल्प करता है मेरे coding स्पीड में, यानी इसके वजह से मेरा coding स्पीड बहुत ही फास्ट है। ओके, तो किस तरह से आप लोग भी इस plugins को जो मैं खुद यूज़ करता हूँ, तो मैं आपको वो plugins बताऊंगा जो मैं खुद यूज़ करता हूँ। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आप इंस्टॉल करेंगे Sublime पैकेज कंट्रोल और फिर उस पैकेज के अंदर आपके पास होते हैं plugins. तो किस तरह से आप लोग इंस्टॉल करेंगे Sublime पैकेज कंट्रोल, तो इसके लिए आप जाइए गूगल पर। ये मेरे पास ऑलरेडी ओपन है गूगल, तो यहाँ पर आप लिख दें Sublime पैकेज, यहाँ पर देखना नीचे इसको मैंने क्लिक किया, यहाँ पर मैंने एंटर प्रेस किया, तो फिर आप यहाँ पर क्लिक करें पैकेज कंट्रोल Sublime टेक्स्ट, ये यहाँ पर क्लिक करें तो ये पेज ओपन हो गया। तो फिर आप यहाँ पर क्लिक करें इंस्टॉलेशन यहाँ पर, तो फिर आपके पास ये पेज ओपन हो गया। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक है Sublime Text 3 और दूसरा है Sublime Text 2। अब फ्रेंड्स अगर आपके पास इंस्टॉल है Sublime Text 2 तो आप यहाँ पर क्लिक करें और फिर इस कोड को आप यहाँ से, इस तमाम कोड को यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस तमाम कोड को आप कॉपी करें, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास इंस्टॉल है Sublime Text 3 तो फिर आप यहाँ पर क्लिक करें और फिर इस कोड को आप कॉपी करें। लेकिन मेरे पास जो इंस्टॉल है वो है Sublime Text 3, जो लेटेस्ट वर्जन है Sublime का। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक हूँ, यहाँ से कॉपी करता हूँ और फिर यहाँ पर मैं आता हूँ और फिर यहाँ पर मैं क्लिक कर मैं क्लिक करता हूँ व्यू पर, यहाँ पर व्यू है, फिर व्यू के अंदर मैं क्लिक करता हूँ शो कंसोल, यहाँ पर मैंने क्लिक किया, फिर यहाँ पर मैं आ गया और यहाँ पर जो नीचे जो ये जो एम्प्टी इनपुट इनपुट फील्ड है, यहाँ पर मैं करता हूँ राइट क्लिक और यहाँ पर मैं कोड को पेस्ट करता हूँ और फिर मैं अपने कीबोर्ड से एंटर को प्रेस करता हूँ। तो अब ये पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा कुछ टाइम के बाद। यहाँ पर देखें ना, अब ये इंस्टॉल शुरू हो गया, ठीक है।
अब ये इंस्टॉल हो गया तो अब इसको मैं करता हूँ रिस्टार्ट इस सबलाइम को, या तो यहाँ से मैं क्लोज करता हूँ, ठीक है, और मैं दोबारा ओपन करता हूँ, ठीक है। अब किस तरह से हम चेक करेंगे कि हमारा सबलाइम का पैकेज कंट्रोल इंस्टॉल हो गया है कि नहीं, तो इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करें आप प्रेफरेंसेस पर, तो यहाँ पर आप देखें ना पैकेज कंट्रोल का ऑप्शन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्लिक करें, फिर ये लिस्ट ओपन हो गया। तो यहाँ पर आप इस तरह करें कि आप क्लिक करें इंस्टॉल पैकेज पर, यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ पर देखना ये लोडिंग होती है। तो अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पास सबलाइम के जित के अंदर जितनी भी plugins है उसका एक लिस्ट यहाँ पर ओपन हो गया। यहाँ पर देखिए ना ये बहुत ही लंबी लिस्ट, यहाँ पर बहुत ज़्यादा लंबी लिस्ट है, सैकड़ों के अंदर ये plugins है, ठीक है। जो अब यहाँ पर हमें जो सबसे पहला plugins इंस्टॉल करना है वो है एमेट, ठीक है। एमेट एक बहुत ही पावरफुल प्लगइन है सबलाइम के अंदर। इसके इसके थ्रू से आप html के coding को आप पास कर सकते हैं और ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लगइन है for every developer and for every designer, okay. तो यहाँ पर आप लिख दे E double M E T Emmet, यहाँ पर आप देखें ना ये एमेट यहाँ पर आ गया। तो आप यहाँ पर क्लिक करें एमेट पर, यहाँ पर देखें ना ये लोडिंग होती है, तो इसका मतलब है कि अब ये इंस्टॉल होने वाला है। तो ये अब यहाँ पर एक देखें ना इंस्टॉल हो गया, ये उसका डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो ये इंस्टॉल हो गया। तो अब इसको मैं करता हूँ रिस्टार्ट एक दफ़ा, यहाँ से क्लोज़ करता हूँ और यहाँ पर इसको आप एक दफ़ा क्लोज़ करें ज़रूर ज़रूर, ताकि ये रीसेट हो जाए, यानी ये रिस्टार्ट हो जाए, ठीक है। अब इसको मैं दोबारा ओपन करता हूँ सबलाइम को, इस पेज को मैं यहाँ से क्लोज़ करता हूँ और यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर मैं करता हूँ न्यू फाइल और इस फाइल को मैं करता हूँ सेव। डेस्कटॉप के ऊपर मैं सेव करता हूँ index dot H T M L, okay. ये पेज मैंने सेव किया। अब यहाँ पर दोस्तों मुझे सिंपल सा html का एक डॉक्यूमेंट बनानी है यूजिंग एमेट प्लगइन। तो यहाँ पर आप इस तरह कर ले कि यहाँ पर आप लिख दे html कोलोन, फिर यहाँ पर पाइप लिख दे और फिर अपने कीबोर्ड से प्रेस कर दे टैब को। यहाँ पर आप देखें ना कितना क्विक यहाँ पर html का एक डॉक्यूमेंट आ गया। तो ये आ गया एमेट plugins की थ्रू से, ओके। अब इसको आप एक और मेथड से भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं करता हूँ कंट्रोल जेड, यहाँ पर आप जस्ट लिख दें ये साइन, ये साइन आप लिख दें कीबोर्ड से शिफ्ट और एक का बटन यानी वन का बटन आप प्रेस कर दें तो ये आ, आएगा। फिर आप अपने कीबोर्ड से टैब को प्रेस कर दें तो फिर ये आ, आपके पास आ जाएगा, ठीक है।
अब फ्रेंड्स यूजिंग एमेट प्लगइन, अगर मुझे यहाँ पर एक क्लास यहाँ पर यूज़ करना है, ठीक है, तो क्लास के लिए हम यूज़ करते हैं डॉट साइन, ओके डॉट। तो यहाँ पर मैंने डॉट प्रेस किया कीबोर्ड से और लेट से मेरे क्लास का नाम है कंटेनर, मैंने यहाँ पर लिख दिया कंटेनर और अब मैं अपने कीबोर्ड से प्रेस करता हूँ टैब बटन। तो यहाँ पर देखिए ना कितना फास्ट यहाँ पर आ गया क्लास। अगर मुझे यूज़ करना है आईडी, तो आईडी के लिए हम यूज़ करते हैं करते हैं हैश साइन। तो यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ हैश साइन, लेट से क्लास का नाम है माई क्लास, ओके। और अब मैं दोबारा अपने कीबोर्ड से प्रेस करता हूँ टैब का बटन, तो आप यहाँ पर देखिए ना कितना क्विक सब कुछ हो गया, ठीक है। अब इसके अलावा अगर मुझे यहाँ पर एक क्लास यूज़ करना है, लेट से मेरे पास लेट से मेरे पास यू एल है और यू यू एल के अंदर मेरे पास होगा एल आई होगा, तो यहाँ पर आप लिख दें यू एल साइन, फिर यहाँ पर लिख दें लेस देन साइन, ठीक है, यानी यू एल के अंदर एल आई होगा, फिर इसके अंदर अगेन लेस देन साइन, यानी इसके एल आई के अंदर हमारे पास होगा हाइपरलिंक, तो यहाँ पर आप लिख दे ए और हाइपरलिंक हमारे पास हो गया पाँच, ठीक है, यानी एक यू एल होगा, उसके अंदर आपके पास होगा एल आई, फिर इसके अंदर आपके पास होगा हाइपरलिंक्स। तो इसका मतलब है, इस लेस देन का साइन का मतलब है कि यू एल के अंदर होगा एल आई, फिर एल आई के अंदर होगा हाइपरलिंक्स। तो लेकिन मैं चाहता हूँ कि हाइपरलिंक्स मेरे पास हो पाँच हो, तो यहाँ पर आप कीबोर्ड से प्रेस कर दें एस्टेरिक साइन, इसका मतलब है कि ज़रब। अगर मुझे रिक्वायर्ड है पाँच लिंक्स, तो यहाँ पर आप कीबोर्ड से प्रेस कर दे पाइप और फिर अपने कीबोर्ड से प्रेस कर दे टैब को। यहाँ पर आप देखें ना कितना फास्ट आपका coding हो गया यूजिंग एमेट प्लगइन, ठीक है। इसके अलावा अगर यहाँ पर मुझे पी टैग रिक्वायर्ड है तो आप यहाँ पर आप जस्ट पी लिख दें और टैब प्रेस कर दें, ठीक है। इसके अलावा अगर यहाँ पर बी टैग लिखनी है बोल्ड, यहाँ पर कीबोर्ड से टैब प्रेस कर दें तो ये हो गया बोल्ड, ओके। तो बेसिकली ये तो होता है आपके पास सबलाइम प्लगइन। और इसके अलावा अगर आपने कुछ डमी टेक्स्ट डालनी है अपने कोड में तो यहाँ पर आप लिख दे L O R E M lorem और फिर अपने कीबोर्ड से टैब का बटन प्रेस कर दे तो ये आपके पास कुछ डमी टेक्स्ट आ गया, ओके। ये तो था बेसिकली सबलाइम का आ, कौन सा प्लगइन, एमेट प्लगइन। अब दोस्तों आ, अब मुझे इस तरह करना है कि मुझे स्निपेट्स इंस्टॉल करनी है। स्निपेट का मतलब क्या है? स्निपेट का मतलब है कि बिल्ट इन कोड आपके सबलाइम में आ जाएगा, ठीक है, यानी तैयार कोड आ जाएगा। लेट से सबलाइम का, सॉरी सबलाइम नहीं, bootstrap का। bootstrap के अंदर क्या होता है? टेबल होता है, पाम्स होता है, नेविगेशन बार होता है, स्लाइडर होता है, बहुत ज़्यादा कंपोनेंट्स bootstrap के हैं। अगर वो कोड अगर मैं bootstrap website के अंदर जाता हूँ और वहाँ से मैं कोड कॉपी करता हूँ। तो ये बहुत ही एक मुश्किल काम होता है। कभी कभार आपके पास इंटरनेट भी नहीं होगा तो किस तरह से आप वहाँ जाएंगे और आप वहाँ से आप कोड को कॉपी करेंगे। तो इसके लिए सबलाइम के अंदर एक plugins है, वो आप इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास तमाम कंपोनेंट आ जाएंगे bootstrap के सबलाइम के अंदर। तो आप अगर आपके पास इंटरनेट भी ना हो तो उसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए दोबारा आप यहाँ पर क्लिक करें प्रेफरेंसेस पर और पैकेज कंट्रोल पर, और फिर यहाँ पर आप क्लिक करें इंस्टॉल पैकेज पर। तो अब ये इंस्टॉल हो जाएगा आपका पैकेज। अगेन यहाँ पर ये लोडिंग करता है, ठीक है। ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट कनेक्शन पर। और फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बताता हूँ कि सबलाइम का कोई भी plugins इंस्टॉल होने के लिए आपके पास इंटरनेट का होना लाजिमी है, अदरवाइज़ आपका पैकेज इंस्टॉल नहीं होगा, आपका plugins इंस्टॉल नहीं होगा। अब यहाँ पर मुझे लिखना है bootstrap, यहाँ पर देखना bootstrap थ्री स्निपेट्स, ये जो, जो सेकंड नंबर पर है bootstrap थ्री स्निपेट्स। तो यहाँ पर आप क्लिक करें, मैंने क्लिक किया। अब यहाँ पर देखना लोडिंग होता है, इसका मतलब है कि ये plugins अभी इंस्टॉल होता है, ठीक है। अब ये इंस्टॉल हो गया, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल इंस्टॉल हो गया। अभी इसको मुझे क्लोज करना है और अगेन मुझे सबलाइम को रिस्टार्ट करना है, तो इसको मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ और मैं दोबारा ओपन करता हूँ, ठीक है। और अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पर आता हूँ और अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपने bootstrap का स्निपेट्स आपने यूज़ करना है। आपने तो प्लगइन इंस्टॉल किया, ठीक है, और किस तरह आप देखेंगे, आप देखेंगे कि मैंने पैकेज सॉरी plugin install किया है कि नहीं। तो यहाँ पर आप क्लिक करें प्रेफरेंसेस पर, फिर यहाँ पर पैकेज कंट्रोल पर, तो यहाँ पर आपके पास आ गया ये एमेट वाला, लेकिन आप यहाँ पर क्लिक करें पैकेज कंट्रोल पर, फिर यहाँ पर है लिस्ट पैकेजेस। यहाँ पर आप देखें ना, एक plugins आपने इंस्टॉल किया है bootstrap थ्री स्निपेट्स और दूसरा है एमेट। तो ये दो plugins हमने इंस्टॉल की है, ठीक है। ये हो गया। अब सॉरी, अब यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर यहाँ से मैं ये ब्रैकेट साइन यहाँ पर मैंने प्रेस किया, यानी ग्रेटर साइन। फिर यहाँ पर आप लिखते हैं बी एस थ्री, इसका मतलब है कि bootstrap थ्री। यहाँ पर देखें ना, या यहाँ पर मुझे एक लिस्ट ओपन हो गया। ये है bootstrap का सी डी एन, ये है bootstrap का रो, ये है bootstrap का कॉलम। अगर मुझे लेट से यहाँ पर रिक्वायर्ड है नेव बार, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ एन, तो यहाँ पर देखें ना B B S three N यहाँ पर मैंने लिख दिया। तो यहाँ पर मेरे पास आ गया B S three hyphen nav bar, तो इसको मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखना ये आ गया मेरे पास bootstrap का नेव बार। ओके, लेकिन अब ये काम नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास bootstrap का सी डी एन या bootstrap का लिंक हमारे पास है नहीं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आता हूँ, लिंक होने के बाद, सॉरी टाइटल के बाद मैं आता हूँ यहाँ पर अगेन बी एस थ्री और यहाँ पर अब देखें ना सी डी एन, तो इसको मैं क्लिक करता हूँ तो ये आपके पास आ गया bootstrap का सी डी एन। ये है bootstrap का सी सी एस एस का सी डी एन और ये है जे क्यूरी का सी डी एन ये वाला, ठीक है। ये इसको आप चेंज करें एच टी टी पी तो तक ये काम शुरू करें। और ये है bootstrap का जे एस फ़ाइल है, ठीक है। तो ये कंप्लीट यहाँ पर मैंने सी डी एन को भी इम्प्लीमेंट किया। अब इसको मैं ओपन करता हूँ, यहाँ पर ओपन इन ब्राउज़र। तो यहाँ पर ये कुछ टाइम लगेगा क्योंकि ये सी डी एन है। तो कुछ यहाँ पर देखें ना, ये आ गया आपके पास सबला सॉरी bootstrap का नेव बार। ओके, बिल्कुल काम करता है। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि अगर आप जाएंगे bootstrap website के अंदर और वहाँ से आप कोड कॉपी करेंगे, या अगर आप वहाँ पर जाते भी नहीं नहीं है, अगर आप कोड लिखते हैं, अगर आपने bootstrap में काम किया है और आप कोड को लिखते हैं, तो ये अगर न्यू बार का कोड कितना मुश्किल कोड है, कितना ज़्यादा है। यहाँ पर देखें ना, मैं आपको दिखाता हूँ, ये न्यू बार का कोड यहाँ पर देखें ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर इस कोड को अगर आप लिखते हैं, ठीक है, तो ये कितना टाइम आपसे लेगा, तकरीबन 10 मिनट या 10 मिनट नहीं, तकरीबन ये आपसे लेगा 20 मिनट। और यहाँ पर जब आप सबलाइम के स्निपेट्स को यूज़ करेंगे तो फिर ये आपसे लेगा विद इन सिर्फ 5 सेकंड। अगर इसके अलावा अगर आपने कोई भी bootstrap का कंपोनेंट यूज़ करना है तो जस्ट यहाँ पर लिख दें ब्रैकेट साइन, फिर यहाँ पर बी एस थ्री, तो ये बी एस थ्री, तो यहाँ पर आपके पास ओपन हो जाएगा कंप्लीट bootstrap का एक लिस्ट हो। तो यहाँ पर जो भी आपने यूज़ करना है तो उसको जस्ट क्लिक करें तो वो आपके पास आ जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स मैं आप यहाँ पर एक काम करता हूँ, मैं आता हूँ यहाँ पर डेस्कटॉप में और यहाँ पर मैं एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ। यहाँ पर let's say H T M L, just H T M L, और इसको मैं ड्रैग करता हूँ सबलाइम के अंदर, ठीक है। यहाँ पर आप देखें ना, यहाँ यहाँ पर मेरे पास एक साइड बार ओपन हो गया। यहाँ पर अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ इस फोल्डर के अंदर तो यहाँ पर मेरे पास है सबलाइम, यहाँ पर हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः, सिर्फ छः मेनू हमारे पास यहाँ पर है। तो इसके लिए एक plugin है, आ, उस plugins के इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेनूज आपके पास आएंगे, बहुत ही ज़्यादा, और वो बहुत ही काम के मेनूज होते हैं। और वो plugin हमें इंस्टॉल करना है। मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर क्लिक करें प्रेफरेंसेस पर, पैकेज कंट्रोल, इंस्टॉल पैकेज, तो यहाँ पर लिखना है साइड बार एनहांसमेंट। यहाँ पर देखना साइड बार एनहांसमेंट, इस पर आप क्लिक करें। ये भी एक बहुत ही खूबसूरत प्लगइन है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत। अब यहाँ पर देखें ना, यहाँ पर ये जो लोडिंग यहाँ पर हो रही है, यहाँ पर ये इंस्टॉल हो गया, बिल्कुल हो गया। इसको आप क्लोज करें सबलाइम को, दोबारा इसको आप ओपन करें और यहाँ पर आप क्लिक करें इस फोल्डर के, आ, इस फोल्डर पर आप राइट क्लिक करें तो यहाँ पर देखना कितना एक बहुत लंबी मेनू आपके पास आ गया। यहाँ पर देखना न्यू फाइल, या अगर इस फोल्डर के अंदर मुझे एक न्यू फाइल क्रिएट करनी है तो यहाँ पर क्लिक करें न्यू फाइल, यहाँ पर आप देखें ना C S S dot style, style sorry style dot C S S, तो ये इसके अंदर आ गया, ठीक है। यहाँ पर ओपन फोल्डर, अगर इसके अंदर आपने एक फोल्डर क्रिएट करनी है तो यहाँ पर लिख दिया css, तो ये आ गया आपके पास एक, क्या आ गया आपके पास एक फोल्डर, यहाँ यहाँ पर एक, आपके पास एक फोल्डर है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर मैं दोबारा क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखें ना ओपन रन, यहाँ पर ओपन इन ब्राउज़र, यहाँ पर आपके पास तमाम ब्राउज़र के नेम्स आएंगे, फायरफॉक्स, क्रोम, यहाँ पर ओपेरा, सफारी, इंटरनेट एक्सप्लोरर, इसके अलावा और भी है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर फाइंड एंड रिप्लेस, यहाँ से अगर इस फाइल्स को आपने कॉपी करना है, इस फोल्डर को या, या फोल्डर को आपने कॉपी करना है या कॉपी करना है तो यहाँ पर आप क्लिक करें कॉपी, या यहाँ पर डिलीट करनी है, तो यहाँ पर अभी तो डिसेबल है, लेकिन इसको अगर आपने यहाँ पर इसको आपने डिलीट करनी है तो ये अब यहाँ पर ओपन हो गया, या, यानी इनेबल हो गया, ठीक है। तो बेसिकली ये आपके पास होते हैं plugins using boot sorry using Sublime, ठीक है। तो अब जो एक और plugins हमें इंस्टॉल करना है आ, उसका नेम है, यहाँ यहाँ पर मैं पहले आता हूँ प्रेफरेंसेस, फिर यहाँ पर पैकेज कंट्रोल और अगेन इंस्टॉल पैकेज, और यहाँ पर वो है bootstrap auto complete. Bootstrap auto complete plugins का काम ये है, अगर लेट से अगर, अगर हमारे पास bootstrap के अंदर बटन है, लेट से B T N B T N success, B T N B T N default and B T N B T N primary, okay. तो ये क्या करेगा, अगर मैं कीबोर्ड से प्रेस कर दूँ बी टी एन तो ये मुझे तमाम लिस्ट देगा कि बी टी एन क्लास से आ, ये बटन स्टार्ट होती है, ठीक है, यानी B T N default, B T N success, B T N danger, B T N warning and B T N primary, okay. अभी इंटरनेट ने मेरे ख्याल में काम छोड़ दिया है, अभी इस वजह से उन्होंने एरर दिया, बिल्कुल मेरा इंटरनेट चला गया। तो मैं इस तरह कर लेता हूँ कि मैं वीडियो को स्टॉप कर लेता हूँ और जब मेरा इंटरनेट सही हो जाए तो मैं दोबारा उसको स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो मैं अभी के लिए स्टॉप करता हूँ वीडियो को। वेलकम बैक, स्टार्ट तो किया इंटरनेट ने कॉम। अभी मैं यहाँ पर दोबारा आता हूँ प्रेफरेंसेस, फिर यहाँ पर पैकेज कंट्रोल, फिर यहाँ पर इंस्टॉल पैकेज। तो मैं आपको बता रहा था अबाउट bootstrap ऑटो कंप्लीट का, उसका क्या मतलब होता है उस प्लगइन का। तो उसका मतलब ये होता है अगर आपने लेट से बी टी एन प्रेस किया कीबोर्ड से तो वो आपको तमाम लिस्ट देगा कि बी टी एन से ये क्लासेस स्टार्ट होती है। यहाँ पर मैं आता हूँ bootstrap थ्री ऑटो कंप्लीट, यहाँ पर देखें ना bootstrap थ्री ऑटो कंप्लीट, इसको मैंने क्लिक किया, अब ये इंस्टॉल होगा। यहाँ पर देखें ना इंस्टॉल हो गया, बिल्कुल। इसको मैं क्लोज़ करता हूँ। यहाँ पर दोबारा इसको मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पर मैं आता हूँ बॉडी क्लोज होने के बाद यहाँ पर मैं करता हूँ ब्रैकेट साइन, यहाँ पर लेट से डिव क्लास बी टी एन, यहाँ पर देखें ना B T N, B T N block, B T N danger, B T N default, B T N group, B T N success. यहाँ पर देखें ना जस्ट एंटर प्रेस करो तो ये होता है bootstrap ऑटो कंप्लीट। सेव करता हूँ। इसके अलावा दोबारा आता हूँ पैकेज कंट्रोल, इंस्टॉल पैकेज। और दोस्तों अभी तो मेरे ख्याल में bootstrap का bootstrap4 का जो बीटा वर्जन है वो वो रिलीज़ हुआ है। अगर आपने bootstrap4 का स्निपेट्स इंस्टॉल करनी है तो यहाँ पर लिख दिया जस्ट bootstrap4, यहाँ पर देखना 4 स्निपेट्स। तो अगर आपने यूज़ करना है तो कर लें इसको, आप यहाँ पर क्लिक करें और फिर कीबोर्ड से मैं करता हूँ, तो अगर आप इसको देख लें। मेरे ख्याल में ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है, ये bootstrap स्निपेट्स वाला, ये थोड़ा बड़ा प्लगइन होता है तो ये टाइम लेता है। हाँ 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 क्या गया यार, इंस्टॉल नहीं हुआ। मैं चेक करता हूँ इंटरनेट हो कि क्या इशू तो नहीं है। गूगल सॉरी यार, फिर इंटरनेट चला गया। एक तो इंस्टॉल हो गया bootstrap ऑटो कंप्लीट। मैं दोबारा वीडियो को स्टॉप करता हूँ यार, ये क्या मसला हो गया। अगेन वेलकम बैक, नेट सही हो गया। तो अब मैं जाता हूँ preferences, package control, install package, और यहाँ पर हम इंस्टॉल करेंगे bootstrap4 स्निपेट्स। अब ये इंस्टॉल हो जाएगा, कुछ टाइम लेगा। हम्म, ये आ गया bootstrap4 स्निपेट्स। ओके, इसको मैंने क्लिक किया, अब ये इंस्टॉल हो गया। Yes done, close, Sublime close, Sublime again open. यहाँ पर मेरे ख्याल में मुझे तो पता है नहीं कि किस तरह से यूज़ होता है, लेकिन B S four I think बस ये वाला है बिल्कुल। यहाँ पर देखें ना बी एस थ्री का नहीं, ये वाला नहीं है।
bootstrap मुझे तो पता है नहीं कि किस तरह से यूज़ होता है। इसके लिए आप इस तरह कर लें कि इसकी डॉक्यूमेंटेशन भी होती है तो इसको आप सर्च कर लें ऑनलाइन, ठीक है। लेकिन इसको हमने इंस्टॉल कर दिया, इसको आप देख लें खुद, ठीक है। अगर हमने इंस्टॉल कर दिया बी एस फोर, ठीक है। इसके अलावा मैं यहाँ पर आता हूँ दोबारा पैकेज कंट्रोल, install package. अब यहाँ पर हमें एक थीम इंस्टॉल करनी है, ठीक है। जो हमारा जो ये बाय डिफ़ॉल्ट थीम है, इसको अगर चेंज करना है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा थीम्स है सबलाइम में, बहुत ही ज़्यादा। लेकिन मैं जो खुद यूज़ करता हूँ, मुझे मुझे जो पसंद है वो है मटेरियल थीम, मटेरियल ये नीचे वाला, ये वाला material theme one two three four number पर जो है, इसको मैंने क्लिक किया। लेकिन ये थोड़ा टाइम लेगा ज़्यादा, ये हेवी होता है, लेकिन फिर भी ये इसका इन्हिसार नेट पर होता है। अगर नेट तेज़ हो तो ये इतना टाइम नहीं लेता है, लेकिन फिर भी इंशाल्लाह ये टाइम नहीं लेगा इतना ज़्यादा, ठीक है। तो इसके अलावा मैं आपको एक और ट्रैक बताता हूँ, क्योंकि हमने ऑलरेडी एमेट को इंस्टॉल किया है। अब यहाँ पर लेट से ये हमारे पास है नेविगेशन बार, ठीक है। और लेट से अगर मुझे इस नेविगेशन बार का मुझे क्लोजिंग टैग, यहाँ पर ये है ओपनिंग टैग नेव, अगर इसका क्लोजिंग टैग मुझे मालूम करना है, ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करें इस टैग के अंदर, बाहर नहीं, ठीक है, यहाँ पर नहीं, इसके अंदर कहीं भी पर आप क्लिक करें और फिर कीबोर्ड से प्रेस करें कंट्रोल अल्ट प्लस जे। यहाँ पर देखें ना, हमें यहाँ पर बता दिया कि ये इसका क्लोजिंग टैग है। ओके, अब यहाँ पर मैं ये जो बॉडी का क्लोज टैग है इसके अंदर मैंने क्लिक किया और फिर कीबोर्ड से मैंने प्रेस किया control alt plus J, control alt J. Okay, यहाँ पर दे, देखें ना, उन्होंने हमें दिखा दिया कि ये है बॉडी टैग, ये स्टार्टिंग टैग स्टार्टिंग टैग है, ठीक है। इसके अलावा एक और ट्रैक है, यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर मैं css का टैग लिखता हूँ स्टाइल, फिर यहाँ पर लेट से बॉडी, यहाँ पर अगर मुझे css3 का कोई कोई भी प्रॉपर्टी अगर हमें यूज़ करना है, लेट से बॉर्डर रेडियस जो हमारे पास css3 का प्रॉपर्टी है, और उसके लिए प्रीफिक्स भी अगर हमें लगानी है, लेट से मोजिला के लिए यानी मोजो, इस तरह वेब किट, ठीक है, इस तरह हम अगर लगानी है तमाम ब्राउज़र के लिए, तो मेरा मतलब ये वाला है बॉर्डर रेडियस, ठीक है, लेट से पाँच चौ फोर पिक्सल, फिर यहाँ पर हम आते हैं वेब वेब किट इस तरह लगाते हैं बॉर्डर रेडियस, ठीक है, इस तरह हम लगाते हैं। तो इसके लिए एक वेरी इजी सोल्यूशन है एमेट प्लगइन में, ठीक है। इस तरह आप कर ले, यहाँ पर लगा दिया हाइपन, फिर बॉर्डर रेडियस, फिर ये कॉलन हटाओ, इस तरह कर लो, ठीक है। और फिर कीबोर्ड से प्रेस कर दो टैब, यहाँ पर देखिए ना वेरी इजी, यहाँ पर आप लिख दो पाइप पिक्सल, ठीक है। तो इस तरह से आप यूज़ करते हैं any C S S three property, okay. तो ये तो था एक ट्रैक जो आपको मैं बता रहा था। तो ये भी बहुत ही एक अमेजिंग ट्रैक है, क्लोजिंग टैग वाला और ये प्रीफिक्स वाला है। और इसके अलावा ये अभी इंस्टॉल हो रहा है। मैंने आपको बताया था पहले कि कुछ टाइम लेगा, मेरा इंटरनेट का अभी कुछ इशू था तो इस वजह से यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा हुई है, तो इस वजह से इंटरनेट भी स्लो है और बार बार वो मसला करता है। लेकिन मैं अगेन वीडियो को स्टॉप करता हूँ, जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो फिर मैं इसको स्टार्ट करूँगा, ठीक है। हाँ जी, मेरा थीम तो हाँ इंस्टॉल हो गया, बहुत ज़्यादा टाइम इन्होंने लिया। अब यहाँ पर ये देखें ना, ये इसकी डॉक्यूमेंटेशन है। तो अब यहाँ पर इसको हमें एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पर मैं करता हूँ राइट क्लिक, यहाँ पर आप देखें ना मटेरियल थीम यहाँ पर है एक्टिवेट, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। तो अब यहाँ पर ये एक्टिवेट हो गया। अब यहाँ पर ये आ गया ड्रॉप डाउन में, तो इस पर क्लिक करें और मटेरियल थीम, बिल्कुल अब ये आपका थीम बन गया। तो ये बहुत ही खूबसूरत है, मुझे तो खुद ये वाला पसंद है। अब यहाँ पर देखें ना, ये अब आपका थीम बन गया है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देखें ना, ये css का आइकन है यहाँ पर देखें ना। और इसके अलावा अगर आप यहाँ पर html का कोई डॉक्यूमेंट है पेज इंडेक्स, यहाँ पर थोड़ा सा इशू है कलर का, लेकिन ये भी इतना बड़ा इशू नहीं है। इंडेक्स html, अब ये html का पेज है, ठीक है। तो अब ये हमारा थीम है जिसका नाम है मटेरियल थीम। मुझे तो खुद ये वाला थीम पसंद है और इसके अलावा आप कोई और थीम भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा थीम है, गूगल करें इसके लिए जो, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ यूज़ होता है। आ, मैंने बहुत ही ज़्यादा लो, लोगों को आ, देखा है कि वो मटेरियल थीम को ही यूज़ करता है, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई और प्लगइन इंस्टॉल करनी है इंस्टॉल तो भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर वो आप सर्च कर ले, सर्च यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। मैंने जस्ट आपको गाइड किया कि किस तरह से आपने पैकेज कंट्रोल इंस्टॉल करना है और फिर किस तरह से आपने आ, क्या plugins को इंस्टॉल करनी है फ्रॉम पैकेज कंट्रोल। अब यहाँ पर ये तमाम plugins हैं, तो इसके लिए आप जो भी आपको पसंद हो तो यहाँ पर सर्च कर लें और इसको आप इंस्टॉल कर लें। ओके सो फ्रेंड्स, मेरे ख्याल में यहाँ तक तो आ, ये ठीक है।
और ये तो था Sublime का package control and Sublime plugins. Okay, so फिर भी अगर कुछ इशू हो तो आप पूछ सकते हैं। और इसके अलावा हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहिए। और इसके अलावा घंटी की जो ऑप्शन है उस पर भी आप क्लिक करें ताकि वो आप लेटेस्ट अपडेट्स आपको अपने ब्राउज़र में भी मिल सके। Okay, so thank you, thank you for watching, see you in the next video. अल्लाह हाफिज़।